दोस्तों, आज हम बात करेंगे UP board exam 2024 की। class 10th के लिए ये वीडियो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि आपको भी पता है कि बोर्ड एग्जाम के लिए मात्र तीन महीने बचे हुए हैं। इन तीन महीनों में आपको बहुत अच्छी तरीके से तैयारी करनी है, तभी आप अच्छे नंबर अचीव कर पाएंगे बोर्ड एग्जाम में। दोस्तों, ये वीडियो संस्कृत के लिए मैंने बनाया, हिंदी में जो आपका बीस नंबर का संस्कृत आता है, मैं आज की इस वीडियो में पूरा का पूरा संस्कृत हल के साथ लेकर आया हूँ। दोस्तों, मैं क्वेश्चन भी लेकर आया हूं और उसका आंसर भी लेकर आया हूं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है ये वीडियो और बीस नंबर आपके पक्के होने वाले हैं यहीं से, ताकि आपको केवल पचास नंबर की और तैयारी करनी रहेगी सत्तर नंबर में से, और तीस नंबर तो आपको स्कूल से मिलेंगे ही। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। देखिए, पहला क्वेश्चन हमें क्या आएगा संस्कृत में, दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। दोस्तों, ये पाँच नंबर का आएगा आपके बोर्ड एग्जाम 2024 में, और दो संदर्भ दिए रहेंगे, दो मतलब दो गद्यांश दिए रहेंगे जिसमें आपको संदर्भ और क्या लिखना है उसका अनुवाद करना है, बस इतना करना है। देखिए, इस मॉडल पेपर में भी दिया गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वाराणसी वाले चैप्टर से है। देखिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट, देखिए दो हज़ार पाँच छः सात आठ लगातार आया हुआ है बीस तक। और देखिए क्या, वाराणसी सुविख्याता प्राचीन नगरी इयं क्या लिखा, विमल सलिल तरंगाया गंगाया कूले स्थिता अस्या घटनां वल, वलयाकृति पंक्त्या धवलायम, क्या लिखा है, धवलायाम चंद्रिकायाम बहुराजते अगणिताः पर्यटकाः सुदूरेभ्यः देशेभ्यः नित्यम् अत्र या आयान्ति अस्या घटनाच, क्या लिखा हुआ है, शोभाम। उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, विलोक्य ईमा बहु प्रशंसति। दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीके से इसको आप समझ सकते हैं। देखिए क्या लिखा है, वाराणसी सुख्यात प्राचीन नगरी, मतलब इसका अर्थ क्या हुआ, वाराणसी बहुत प्राचीन, बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है। क्या बहुत प्रसिद्ध, प्राचीन मतलब होता है पुराना, बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है। उसके बाद क्या लिखा है, इयम विमल सलिल तरंगाया गंगाया कूले स्थिता, मतलब क्या है, यह स्वच्छ जल की तरंगों से युक्त गंगा के किनारे स्थित है। गंगाया कूले मतलब क्या होता है, कूले मतलब किनारे, गंगाया मतलब गंगा के। अस्या घट्टानाम वलयाकृति पंक्ति धवलायाम चंद्रिकायाम बहुराजते, इसका अर्थ क्या हुआ, क्या हुआ दोस्तों, इसका अर्थ इसके घाटों की घुमावदार, क्या घुमावदार, वलयाकृति मतलब क्या होता है, घुमावदार पंक्ति, पंक्ति मतलब पंक्ति ही होता है। उसके बाद क्या है, श्वेत चांदनी, धवलायाम चंद्रिकायाम मतलब क्या होता है, श्वेत चांदनी, श्वेत चांदनी में बहुत सुंदर लगती है, बहुराजते मतलब बहुत सुंदर लगती है। उसके बाद क्या लिखा है, अगणिताः पर्यटकाः सुदूरेभ्यः देशेभ्यः नित्यम अत्र आयंती मतलब असंख्य यात्री, असंख्य यात्री। अगणिता मतलब क्या होता है? असंख्य, जिसकी गिनती ना की जा सके। और पर्यटका मतलब क्या होता है? यात्री, असंख्य यात्री भ्रमण करने के लिए दूर देश से। ये क्या लिखा है? दूरेभ्यः देशेभ्यः मतलब दूर देश से। नित्यम, नित्यम मतलब क्या होता है? प्रतिदिन, मतलब हमेशा, रोज, पर डे। अत्र आयंती मतलब यहाँ आते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा? अस्या घट्टानाम शोभाम विलोक्य इमम इमाम बहु प्रशंसति, मतलब यहाँ आते हैं और इसके घाटों की शोभा देखकर इसकी बहुत प्रशंसा करते हैं। दोस्तों जो भी मैंने अभी आपको समझाया है बस यही चीज़ आपको लिखना है। देखिए क्वेश्चन में अब चलते हैं हम लोग आंसर की ओर। देखिए कैसे लिखा हुआ है, बहुत ही आसान भाषा में मैंने लिखा है, इसका संदर्भ भी लिखा है और इसकी व्याख्या भी लिखा है। देखिए यहाँ पर क्या प्रश्नोत्तर नंबर आप एक डालेंगे, उसके बाद जैसे कि आपको शुरुआत के दो चार ऐसे शब्द लिखना है, उसके बाद लास्ट के दो चार शब्द लिखना है, जितने जितने में आपकी आपको व्याख्या करना है। संदर्भ क्या लिखना है, कैसे लिखना है। संस्कृत में प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड से वाराणसी नामक पाठ से, किस पाठ से? वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। इसमें पाठ का नाम याद करना बहुत जरूरी है, आपको पाठ का नाम नहीं पता रहेगा, आप संदर्भ लिखने से वंचित हो जाएंगे। चलिए हम लोग देखते हैं एक बार अनुवाद जो मैंने अभी आपको बताया बिल्कुल वैसा यहाँ पर भी लिखा हुआ है, इसमें कोई डिफरेंट नहीं है। वाराणसी बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है, यह स्वच्छ जल की तरंगों से युक्त गंगा के किनारे स्थित है। इसके घाटों की घुमावदार पंक्ति श्वेत चांदनी में बहुत सुंदर लगती है। असंख्य यात्री भ्रमण करने के लिए दूर देश से प्रतिदिन यहाँ आते हैं और इसके घाटों की शोभा देखकर इसकी बहुत प्रशंसा करते हैं। क्या करते हैं? प्रशंसा करते हैं। चलिए हम लोग अब चलते हैं अपने पद्यांश की ओर। दोस्तों चलिए हम लोग देखते हैं कि हमारा सेकंड क्वेश्चन कैसे आने वाला है। ये भी पांच नंबर का आपका आने वाला है। दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद लिखिए। हिंदी में अनुवाद लिखना है किसी एक का, मतलब दो दो आपको दिया रहेगा पद्यांश, जिसमें से आपको एक का अनुवाद और उसी की संदर्भ लिखना है। देखिए क्या है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया, इस बार भी पूछा जाएगा 2024 में पक्का गारंटी के साथ मैं बोल रहा हूं कि ये पूछा ही जाएगा। उसके बाद देखिए इसका संदर्भ, पहले हम लोग इसका अर्थ थोड़ा सा ऐसे देख लेते हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः मतलब क्या हो, सभी सुखी हो संसार में। क्या सर्वे भवन्तु सुखिनः, सुखिनः मतलब सभी, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे सन्तु मतलब सभी निरोग हो, निरामया मतलब निरोग, जो रोग जिस जो रोग रहित हो मतलब रोग ना हो जिसके अंदर, वही है निरोग। उसके बाद सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मतलब सभी का कल्याण हो, भद्राणि मतलब कल्याण होना एक तरीके से। माँ कश्चित दुख भाग भवेत् मतलब किसी कोई दुख का भागीदार ना हो, दुख भाग मतलब दुख का भागीदार ना हो। चलिए हम लोग देखते हैं इसका क्या देखेंगे। अब हम लोग पहले इसका देखेंगे संदर्भ, उसके बाद देखेंगे व्याख्या। संदर्भ क्या है? प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड से भारतीय संस्कृत किस पाठ से लिया गया? भारतीय संस्कृत पाठ से लिया गया है। इसके पाठ से उद्घृत है। इसमें रचयिता का नाम तो दिया नहीं जाता है तो कोई दिक्कत है नहीं, उसको आप छोड़ दीजिए। देखिए यहाँ पर व्याख्या भी मैंने लिख लिया है। संसार में सभी सुखी हों, सभी निरोग हों, सभी निरोग हों, उसके बाद क्या सभी का कल्याण हो, उसके बाद क्या है, कोई दुख का भागीदार ना बने। बस यही था, यही तो लेना ही था और कुछ था नहीं इसमें। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या आता है, अगला क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए क्या आता है, जो कि दो नंबर का आता है। अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना हो। मतलब आपको ऐसा श्लोक लिखना, दो इसमें खुद दिए रहते हैं और तीसरा आपको लिखना है, मतलब दो को छोड़ करके, तो आपको चार पांच श्लोक कम से कम हिंदी अर्थ सहित पता कर लेना है, ठीक है। तो देखिए क्या है, श्लोक भी मैंने लिख दिया है। मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न शोचति, कामम हित्वार्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत्। ये श्लोक मैंने लिख दिया, ये भी कई बार आता है पेपर में, तो इसको भी आप लोग तैयार कर लेना। चलिए हम लोग आगे बढ़ते देखते हैं आगे क्या है। दोस्तों सबसे बड़ा धमाका आ चुका है। यहाँ पर देखिए आपको दो प्रश्नों के उत्तर दिए रहेंगे और चार प्रश्न दिए रहेंगे। देखिए खाली निम्नलिखित निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए। मतलब चार प्रश्न दिए रहेंगे जिनमें से आपको केवल दो प्रश्नों के ही उत्तर देना है। देखिए चार प्रश्न कौन, पहला प्रश्न हम लोग देखते हैं। चार नंबर यहाँ से आपको मिलेंगे दोस्तों, इसलिए चार नंबर छोड़ना नहीं है, हमें चार नंबर प्राप्त करना है। देखिए क्या भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, मतलब भारतीय संस्कृति का मूल क्या है। तो आंसर हम लोग देख लेते हैं। विश्वस्य स्रष्टा ईश्वरः एक एव इति भारतीय संस्कृत मूले। क्या है? विश्वस्य स्रष्टा, यही भारतीय संस्कृति का मूल है, ईश्वरः। देखिए उसके बाद नीचे क्या दिया हुआ है, पुरुराजा का आसीत। पुरुराजा कौन थे? पुरुराजा कौन थे भाई साहब? पुरुराजा एका भारत वीरा आसीत, मतलब पुरुराजा एक भारत के क्या थे? पुरुराजा वीर थे। उसके बाद चंद्रशेखरा का आसीत, चंद्रशेखर कौन थे यहाँ पर पूछा गया है। तो चंद्रशेखरा प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्तिश्च आसीत, मतलब चंद्रशेखर जी जो थे वो प्रसिद्ध एक क्रांतिकारी थे और देशभक्त भी थे, तो यहाँ पर बताया गया। उसके बाद एक क्वेश्चन अगला है, वीर केन पूज्यते, वीर वीरेण पूज्यते। ये चैप्टर का नाम ही है वीर वीरेण पूज्यते, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है। अगला देखिए क्या है, नीचे मैं लेकर आ चुका हूँ, यहाँ से आपके जो भी नंबर हैं एक एक नंबर के आपके बहुविकल्पी में पूछे जाएंगे। शब्द रूप फल का, मति का, मधु का और नदी का। दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो जाती है क्योंकि इसके सातों विभक्ति लिखना पड़ेगा, उसके बाद वचन, उसके बाद सब कुछ लिखना पड़ेगा, इसलिए मैंने लिखा नहीं है, आपके कॉपी में दिया गया है। इंपॉर्टेंट यही है, सबसे ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट फल और नदी, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और मति और मधु भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये थोड़ा कम है, ये दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये हर साल पूछे जाते हैं। धातु रूप में बात करें तो पठ और हस, इनका दोनों तैयार कर लेना। अगर संधि की बात करें तो केवल यड़ संधि आपकी class 10th में आती है, इसको केवल तैयार कर लेना। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ दोस्तों, अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट कीजिए, मैं उस टॉपिक पे कल ही वीडियो बना दूंगा, तुरंत वीडियो बनेगी, आप लोग बस कमेंट करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।